हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मैं प्रमोद अरोरा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Pramod YouTube channel में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम लोग कर रहे हैं अग्निवीर भर्ती परीक्षा का प्रैक्टिस सेट। दोस्तों, आज का यह प्रैक्टिस सेट आठवां प्रैक्टिस सेट है, यानी इसके पहले हम लोगों ने सात प्रैक्टिस सेट कर चुका है। आप लोग, आशा करता हूं कि आप लोगों ने सभी प्रैक्टिस सेट देखे होंगे। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों, अग्निवीर भर्ती परीक्षा स्टार्ट होने वाली है, तो आप लोगों से मेरा निवेदन है कि अगर आप पेपर देने जा रहे हैं तो आप लोग जो क्वेश्चन आपको पता है याद पेपर देने के बाद, तो आप लोग हमारा व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है, उस व्हाट्सअप नंबर पर क्वेश्चन अवश्य भेजें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जल्दी से आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि ऐसा ही मैं वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पर। दोस्तों, इसमें देखिए तीस प्रश्न का प्रैक्टिस सेट हम लोग करते हैं और तीस प्रश्न में इसमें तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, मैथ है, रीजनिंग है और जीएस है। ठीक है दोस्तों, तो आइए पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया गया है, तीन दशमलव दो प्लस दो दशमलव पाँच का होल स्क्वायर माइनस तीन दशमलव दो माइनस दो दशमलव पाँच का होल स्क्वायर का मान क्या होगा। तो सबसे पहले दोस्तों इसको आप जोड़ लीजिए, पहला यहाँ बीच में बीच में प्लस का चिन्ह है तो इसको जोड़ लीजिए। तो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच दशमलव सात का होल स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ माइनस हो जाएगा, एक बीच में माइनस का चिन्ह है यहाँ पर तो घट जाएगा, तो घटाएंगे बारह में से पाँच गया तो दशमलव का सात बचेगा, ठीक है, दशमलव सात का whole square. A square minus B square का नियम लगा देंगे, एक कोष्ठ में जोड़ेंगे, दोनों जुटेगा सात सात चौदह, यानी हो जाएगा यह छः दशमलव चार हो जाएगा, इंटू एक कोष्ठ में घटेगा यानी पाँच हो जाएगा। छः दशमलव चार का गुणा पाँच में करेंगे तो पाँच चौको बीस की जीरो हासिल का दो हो जाएगा, अब पाँच छः तीस दो बत्तीस, दशमलव एक स्थान पर है, दशमलव एक स्थान पर यहाँ लगाएंगे तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा बत्तीस। बत्तीस इस प्रश्न का उत्तर होगा और बत्तीस ऑप्शन नंबर डी में है तो इसका डी उत्तर सही होगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा आपको सवाल। आगे चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर है, पाइप और टंकी का सवाल है। एक पाइप एक टंकी को बारह घंटे में भर सकता है। टंकी के तल में छेद होने के कारण टंकी सोलह घंटे में भर भरती है। यदि टंकी पूरी भरी हो तो वह छेद टंकी को कितने घंटों में खाली कर सकता है। देखिए दोस्तों, एक भरने वाला टंकी है ए, एक भरने वाली टंकी हमने क्या मान लिया ए, वह बारह घंटे में भर देता है और जब क्या हुआ कि टंकी के तले में छेद है तब उसको सोलह घंटे लगता है, यानी ए भरने वाली टंकी है और इसमें लीकेज भी काम कर रहा है एल, तो इसको कितना समय लगता है, सोलह घंटा। यहाँ से टोटल इसका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम क्या हो जाएगा, टोटल टंकी की क्षमता हो जाएगी। तो अड़तालीस इसका लघुत्तम होगा, बारह चौक अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, ठीक है, बारह चौक अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, यानी ए का क्षमता क्या है चार और ए प्लस बी का क्षमता क्या है, सो ए प्लस एल का क्षमता क्या है तीन, यानी ए तो चार की क्षमता से बढ़ रहा है लेकिन ए प्लस एल जब मिला है तो तीन हुआ, इसका मतलब एल का जो कैपेसिटी है क्या है एक है, यानी लीकेज एक की क्षमता से काम कर रहा है, ठीक है। तो एक की क्षमता से अगर एक खाली करेगा अड़तालीस लीटर टंकी को तो कितना लगेगा, अड़तालीस में एक से भाग देंगे तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा अड़तालीस। तो अड़तालीस इस प्रश्न का सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न में चलते हैं दोस्तों। देखिए पाँच कड़ी में पाँच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर तथा पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है। तो क्षेत्रफल पूछा है दोस्तों। क्षेत्रफल देखिए, सबसे पहले आप यह चेक करेंगे इसमें कि क्या यह त्रिपलेट बन रहा है, कौन सा त्रिभुज है। अगर यह सम यह समकोण त्रिभुज होगा तो इसका सूत्र हम लगा देंगे। देखिए एक बट्टे दो आधार इंटू हाइट, ठीक, तो इससे आप लोग निकाल सकते हैं। तो आप कैसे चेक करेंगे कि यह पाइथागोर यह जो है समकोण त्रिभुज है, तो पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे। सबसे बड़ी भुजा का जो स्क्वायर है उसका सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर शेष दो भुजाओं के स्क्वायर के वर्ग के बराबर है, तब यह समकोण त्रिभुज है। देख लीजिए सबसे बड़ी भुजा पंद्रह है, पंद्रह का स्क्वायर क्या आता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस बराबर इसका स्क्वायर पाँच का स्क्वायर, पाँच यानी पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो जाएगा और प्लस का दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा, जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस। सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर बराबर अन्य दो भुजाओं के स्क्वायर के योग के बराबर हो रहा है, इसका मतलब ये जो त्रिभुज है वह समकोण त्रिभुज है। ठीक है दोस्तों, तो समकोण त्रिभुज का सूत्र होता है क्षेत्रफल निकालने का एक बट्टे दो आधार, सबसे बड़ी भुजा इसकी कर्ण हो जाएगी, सबसे बड़ी भुजा जो होगी वह कर्ण हो जाएगी, कर्ण तो हमें लेना नहीं है, आधार लेना है, इसमें से कोई आप आधार और लंब ले सकते हैं। एक बटे दो आधार, आधार हो जाएगा, इसमें ले लीजिए दस गुणे ऊंचाई पाँच करणी में पाँच ले सकते हैं, दो से भाग देंगे दो पंजे दस हो जाएगा, पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस करणी में पाँच, इस प्रश्न का उत्तर होगा पच्चीस करणी में पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
अगला प्रश्न, एक वस्तु का अंकित मूल्य आठ हज़ार है तथा बीस परसेंट छूट पर उपलब्ध है। दुकानदार ग्राहक को एक अतिरिक्त छूट देता है तथा वस्तु को चौवन सौ चालीस रुपये में बेच देता है। दूसरी बार दी गई छूट कितनी है, परसेंट में बताना है छूट कितनी है। देखिए एक वस्तु का अंकित मूल्य था कितना, आठ हज़ार, आठ हज़ार है, यह एम पी है, यानी अंकित मूल्य इसका आठ हज़ार था। बीस परसेंट छूट देने के बाद कितना बिक रहा है, बीस परसेंट छूट देने के बाद यह बिक रहा है कितना में, इसका बीस, इसका अस्सी परसेंट निकाल दीजिए, अस्सी परसेंट पे बिकेगा, ठीक, यहाँ से दो जीरो खत्म हो जाएगा, आठ नौ चौंसठ सौ रुपये में बिक रहा है। लेकिन एक अतिरिक्त छूट भी देता है और अतिरिक्त छूट देने के बाद वस्तु को बेचता है कितना में, चौवन सौ चालीस रुपये में, ठीक। दूसरी बार छूट कितना दिया गया है, तो दूसरी बार छूट देने के लिए हम किसको बेस मानेंगे, चौंसठ सौ को, ठीक है, क्योंकि अब दूसरी बार जो छूट दिया गया है वह चौंसठ चौंसठ सौ पर छूट दिया गया है। चौंसठ सौ का सामान था लेकिन अब कितना बेचा है, तो यह बेचा है, देखिए ये जो चौंसठ सौ है अब यह इसका सीपी काम करेगा, सॉरी एमपी अब इसका काम करेगा, बात समझ रहे हैं, यानी चौंसठ सौ पर हम छूट निकालेंगे, ठीक मेरे प्यारे भाई। अब यहाँ से घटा के चेक कर सकते हैं आप लोग, यहाँ से घटाएंगे चौंसठ सौ में से चौवन सौ चालीस घटाएंगे तो क्या बचेगा, देख लीजिए जीरो हो जाएगा, जीरो दस में से चार गया तो छः, और यहाँ से तेरह में से चार गया तो नौ, नौ सौ साठ बटे चौंसठ सौ गुणे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से काटेंगे आठ अट्ठाईस चौंसठ और बारह अट्ठे छियानवे एक सौ बीस, आठ से काटेंगे तो पंद्रह आठे एक सौ बीस होता है, पंद्रह आठे एक सौ बीस, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह परसेंट छूट होगा दूसरा बार, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, क्या आपको सवाल समझ में आ रहा है? सवाल समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट में बताइए कि हाँ सवाल को सवाल हम लोग समझ पा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करें, आगे चलते हैं आगे हम लोग। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, देखिए अगला प्रश्न पर आइए। और अगला प्रश्न क्या कह रहा है, यदि ए का चार दशमलव पाँच बराबर बी का छः दशमलव पाँच हो तो ए बी ए अनुपात बी क्या है। चलिए देखिए, दशमलव से दशमलव खत्म हो जाएगा, इसको काटेंगे पाँच से तो पाँच नौ पैंतालीस हो जाएगा, पाँच से काटेंगे तो तेरह पंजे पैंसठ हो जाएगा। यह बी का तेरह और ए का नौ है, ए का वैल्यू इधर वाला होगा और बी का वैल्यू इधर वाला होगा, यानी ए का अनुपात क्या हो जाएगा तेरह और बी का अनुपात क्या हो जाएगा नौ। तेरह अनुपात नौ इस प्रश्न का उत्तर है, तेरह अनुपात नौ यानी ऑप्शन नंबर बी।
चलिए आगे, अगला प्रश्न, एक कक्षा का औसत भार 36 किलोग्राम है। यदि एक 15 किलोग्राम भार वाला छात्र कक्षा में शामिल हो जाता जाए तो नया औसत भार 33 किलोग्राम हो जाता है। तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? अब देखिए दोस्तों, इसको हल करने के लिए आप ऑप्शन मेथड से लगाएंगे तो और अच्छा रहेगा। अब देखिए कैसे ये ऑप्शन से इसको हल किया जाता है, ऑप्शन से इस सवाल को कैसे हल किया जाता है। एक कक्षा का औसत भार क्या है? 36 किलोग्राम है, ठीक है। यदि एक एक पंद्रह किलोग्राम भार वाला छात्र कक्षा में शामिल हो जाता है तो नया औसत भार 33 किलोग्राम हो जाता है। चलिए ध्यान से देखिए, अगर हम मान लेता हूँ मैं कि कक्षा में कुल छात्र पाँच हैं, तो पाँच अगर छात्र टोटल हैं तो इनका औसत इनका औसत क्या है? छत्तीस है। तो योग क्या हो जाएगा? पाँच से गुणा कर देंगे छत्तीस में, पाँच से इसमें गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा? छः पंजे तीस और पाँच तीन पंद्रह तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी हो जाएगा। और एक छात्र और शामिल हुआ है जिसका वजन है पंद्रह किलोग्राम, तो पंद्रह इसमें जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे। तो अभी कितने छात्र हो गए? पाँच तो थे जिनका योग था एक सौ अस्सी, लेकिन एक और शामिल हुआ है जिससे इसका योग क्या हो गया है? एक सौ पंचानवे। यानी टोटल छात्र कितने हो गए हैं? छः। टोटल छात्र छात्र जो हैं छः हो गए हैं। तो छः छात्र का इनका आयु का छः छात्र का भार कितना हो रहा है? एक सौ पंचानवे। लेकिन छः छात्र का औसत क्या हो जा रहा है अब? एक तैंतीस। तो छः में अगर तैंतीस का गुणा करेंगे, पंचानवे अगर आ गया तो यही पाँच सही हो जाएगा। देखिए छः त्रिक अट्ठारह, लास्ट में तो आठ आ रहा है, इसका मतलब पाँच हम लोग नहीं ले सकते हैं, पाँच नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, अब आइए इसके दूसरा ऑप्शन लेकर चेक करते हैं। दूसरा ऑप्शन अगर लेंगे छः को, अगर मैं मान रहा हूँ कि छत्तीस क्षमता सॉरी छत्तीस औसत है, छात्र छः हैं, हम बी को ऑप्शन ले रहे हैं, तो यहाँ से क्या हो जाएगा? छः छः के छत्तीस के छः हासिल का तीन और छः तिया अट्ठारह तीन इक्कीस, दो सौ सोलह हो रहा है। छः छात्र का योग क्या, छः छात्र का भार क्या है? दो सौ सोलह है, लेकिन एक छात्र और आ रहा है जिसका वजन क्या है? पंद्रह किलोग्राम है। पंद्रह जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह, दो एक तीन इकतीस और दो सौ इकतीस हो जाएगा। यानी यह है अब सात छात्र का योग क्या हो गया? दो सौ इकतीस। अब यहाँ सात छात्र का सात छात्र का औसत क्या है? तैंतीस। तो तैंतीस में इसे गुणा कर दीजिए सात से, सात तिया इक्कीस, सात तिया इक्कीस दो तेईस, दो सौ इकतीस आ रहा है, यहाँ भी दो सौ इकतीस आ रहा है, यहाँ भी दो सौ इकतीस आ रहा है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी ही सही होगा। कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? छः छात्र हैं। कोई दिक्कत परेशानी है दोस्तों? क्या आपको सवाल समझ में आया है? अगर सवाल समझ में नहीं आया है तो कमेंट करिएगा, मैं एक बार फिर से इस सवाल को आपको बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। और अगला प्रश्न यहाँ पर दिया है, किसी नाव की गति धारा के अनुकूल पैंसठ किलोग्राम पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा है तथा धारा की गति पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा के विपरीत 220 किलोमीटर तथा धारा के अनुकूल 130 किलोमीटर की दूरी तय करने में नाव द्वारा कुल कितना समय लिया जाएगा। अब ध्यान से समझिएगा सवाल को, बहुत ध्यान से समझेंगे। देखिए, एक नाव की गति धारा के अनुकूल, बोट प्लस वाटर, अनुकूल जब भी जाएगा तो इसका चाल जुट जाता है। कितना स्पीड है इसका? पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा की गति पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी धारा क्या है? पाँच किलोमीटर। तो यहाँ से हम बोट का निकाल सकते हैं, पाँच घटा देंगे इसमें से तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर साठ हो जाएगा। साठ हो जाएगा। साठ क्या है? तो साठ इसका है नाव का, नाव की गति क्या है? साठ किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा के विपरीत चल रहा है, अगर धारा के विपरीत चलेगा 220 किलोमीटर, जब विपरीत चलेगा तो चाल घटेगा, यानी साठ पैंसठ, साठ में से पाँच घटाएंगे तो क्या हो जाएगा? पचपन, पचपन। अब प्लस यहाँ से देखिए दूरी बटे चाल, समय निकलेगा। धारा के अनुकूल चल रहा है 130 किलोमीटर, अनुकूल चलने पर धारा चाल जुटता है, तो 60 प्लस पाँच जुटेगा तो क्या हो जाएगा? पैंसठ। बस इसी को हल कर देंगे, उत्तर आपके सामने हो जाए आ जाएगा। ग्यारह से काटिए, ग्यारह पंजे पचपन होता है और ग्यारह दूना बाईस यानी बीस, पाँच चौको बीस, यहाँ से चार घंटा आ गया और यहाँ से तेरह पंजे पैंसठ, तेरह करने तेरह, और इसको पाँच से काटेंगे पाँच दूना दस, यानी चार यहाँ से दो यहाँ से, चार दो छः घंटा, छः घंटा इसका उत्तर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर सही होगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर है दोस्तों, एक व्यक्ति 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से किसी एक स्थान पर जाता है तथा एक भिन्न गति से वापस आता है। यदि औसत गति 75 किलोमीटर प्रति घंटा है तो वापस आते समय गति किलोमीटर प्रति घंटा में क्या है? चलिए, एक बार गया है एक बार आया है, ठीक है, लेकिन गति दोनों सेम नहीं है। तो औसत गति निकालने का फार्मूला क्या होता है? देखिए, औसत गति निकालने का फार्मूला होता है टू यक्स वाई बटे यक्स प्लस वाई। अब चलिए देख लीजिए यहाँ से औसत गति क्या है, पचहत्तर है। औसत गति क्या है, पचहत्तर है। दो गुणे जाने का गति पचास कर है तो आने की गति नहीं पता है, वाई बटे पचास प्लस वाई। अब इसको हल करिए, हल करेंगे तो उत्तर तुरंत आपके सामने आ जाएगा। देखिए पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर। यहाँ से देख लीजिए आप लोग, यहाँ से दो दूना चार वाई हो जाएगा और यहाँ पर पचास, इसमें जो है पचास प्लस वाई में तीन का गुणा करेंगे तो पचास प्लस वाई में जब तीन का गुणा होगा तो पचास का पहले तीन में एक सौ पचास हो जाएगा, अब प्लस का तीन वाई हो जाएगा, अब बराबर का इधर से चार वाई हो जाएगा। वाई का मान निकालना है तो यह तीन वाई इधर आके घट जाएगा, ठीक है, घट जाएगा, यानी चार वाई में से एक वाई, तीन वाई घटेगा तो बचेगा क्या, एक वाई, और वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, पचास। तो पचास किलोमीटर प्रति घंटा इसका स्पीड होगा आने का, जो कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब यहाँ से रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया है। चलिए देखिए, यम एन का बेटा है, यम एन का बेटा है, यम एन का बेटा है, ओ एन का पिता है, ओ जो है एन का पिता है, ठीक। पी एम का पिता है, पी जो है एम का पिता है, पी एम का पिता है, पी यहाँ पर है, एम का अगर यह पिता है तो प्लस लगा देंगे। एन पी से कैसे संबंधित है, एन जो है पी से कैसे संबंधित है। अब देख लीजिए यहाँ पर, अगर यम जो है एन का बेटा है और यम पी का बेटा है, ठीक है, इसका मतलब ये दोनों एन और पी पति पत्नी होंगे, ठीक है। तो पूछा एन पी से कैसे संबंधित है, तो एन जो है पी से कैसे संबंधित है, पी पति है तो एन क्या है, पत्नी है, तो पत्नी होगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए विषम बताना है। देखिए यहाँ पर तीन दो पाँच, चार तीन सात, तीन एक चार, यहाँ से देखिए छः तीन नौ आना चाहिए, बीच में नौ लिखा है तीन, यही विषम है तो यही उसका उत्तर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, इसमें लुप्त जो पद है बताना है आपको कि कौन सी संख्या इसमें गायब किया गया है। तो यहाँ से देखेंगे क्या है, उन्नीस दूना अड़तीस, दो गुना है यहाँ पर, उन्नीस दूना अड़तीस दो गुना किया गया है।
फिर अभी यहाँ से तो नहीं पता चला ये कितना गुना होगा। अगर दो गुना करेंगे तो अड़तीस दूना क्या हो जाता है, अड़तीस दूना हो जाएगा छिहत्तर। तो ऑप्शन में तो छिहत्तर है नहीं, तो इसका मतलब दो गुना नहीं किया होगा, तीन गुना चेक कर लीजिए। तीन गुना अगर करेंगे तो आठ तीन चौबीस हो जाएगा, हासिल का दो और तीन त्रिका नौ दो ग्यारह, एक सौ चौदह होगा। तो एक सौ चौदह तो ऑप्शन में है, यानी यह तीन गुना किया गया है। एक सौ चौदह का फिर यह चेक करिए कितना गुना है, एक सौ चौदह का दो गुना है, यानी क्या इसमें पैटर्न चल रहा है, दो गुना तीन गुना दो गुना तीन गुना फिर दो गुना। तो इसका मतलब यह तीन गुना होगा, यहाँ से तीन गुना आएगा और तीन गुना करने पर एक सौ चौदह इसका उत्तर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक है दोस्तों, चलिए एक विशिष्ट कोड में बायोलॉजी को यह लिखा गया है, इस कोड भाषा में फिजिक्स को कैसे लिखा जाएगा। अब आप लोग ध्यान से बात को समझिएगा। देखिए बी से क्या हुआ है, यहाँ पर वाई हुआ है, दोनों बी का कोड क्या होता है दो, वाई का कोड होता है पच्चीस, पच्चीस दो सत्ताईस। इसका मतलब जब दोनों का कोड जोड़ने पर सत्ताईस आ जाए तो इसका मतलब दोनों एक दूसरे के विपरीत होते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि बी और वाई क्या है, विपरीत हैं। बी और वाई क्या है, विपरीत हैं। तो पी का विपरीत क्या हो जाएगा, पी का होता है सोलह, सोलह में ग्यारह जोड़ेंगे तब ना सत्ताईस होगा, तो सोलह में ग्यारह जोड़ेंगे पर सत्ताईस होगा। इसका मतलब पी का विपरीत क्या होगा, ग्यारह। ग्यारह का मतलब क्या होता है, के। ग्यारह पर क्या आता है, के, यानी शुरू में तो के होगा, शुरू में क्या होगा, के होगा, ये तो इसमें तो यक्स है, ये तो होगा ही नहीं। ठीक, अब आगे चलिए, यहाँ से आई के बाद क्या है, आर, आई आर एक दूसरे के विपरीत होते हैं, तो एच का विपरीत क्या हो जाएगा, यस, यस तो उसके बाद सब में है। एल का होता है बारह और पंद्रह होता है ओ का, यानी दूसरे के विपरीत ये भी है। तो यहाँ से वाई का विपरीत क्या हो जाएगा, बी, बी के एस बी होगा, इसमें तो के एस यक्स हो गया है, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। इसका मतलब, इसका मतलब क्या है कि या तो बी सही होगा या तो डी सही होगा। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलिए, अब यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा कि अंतिम से दूस-, दूसरा अक्षर जो है विपरीत है। देखिए यहाँ पर यक्स है, इसमें आर है, तो अंतिम से दूसरा अक्षर का कोड चेक कर लीजिए। यहाँ पर क्या है, अंतिम से दूसरा अक्षर जी, यहाँ पर क्या है टी, यानी जी और टी एक दूसरे के विपरीत हैं। तो सी का विपरीत क्या होगा, सी का कोड होता है तीन, तीन में जब चौबीस जोड़ेंगे तब सत्ताईस होगा, यानी सी का विपरीत क्या हो जाएगा, हो जाएगा यक्स। तो यक्स किस में है, ऑप्शन नंबर बी में है। अंतिम में दूसरा से दूसरा पर यक्स कौन है, किस में है, बी में है, तो बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे चलिए, यहाँ पर कह रहा है कि निम्न संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं प्रश्न प्रश्न के चिन्ह पर क्या आएगा। चलिए दोस्तों, यहाँ से देखिए एक गुणे दो कर दीजिए, एक गुणे दो दो हो गया, दो गुणे तीन कर दीजिए और छः गुणे दो कर दीजिए, ठीक है। इसका मतलब दो गुणे तीन, फिर पहले दो गुणे, फिर तीन गुणे, दो गुणे तीन गुणे, दो गुणे तीन गुणे, यानी अगर इसमें तीन से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन दूना छः, इकाई का अंक छः आएगा। इकाई का अंक दोस्तों छः आएगा और एक ही ऑप्शन में इकाई का अंक छः है, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला प्रश्न में चलते हैं। और अगला प्रश्न यहाँ पर क्या दिया है, ध्यान से देखिए। पी का अर्थ गुणा है, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, गुणा। ए का अर्थ यहाँ भी गुणा हो जाएगा, पी का अर्थ गुणा है। ए का अर्थ प्लस है, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस। और यहाँ भी ए है तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, प्लस। डब्लू का अर्थ भाग है, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, भाग। वाई का अर्थ माइनस, यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस। तो पहले आप लोग भाग दीजिएगा, यहाँ से पहले गुणा ही कर दीजिए, तेरह तिया उनतालीस हो जाएगा यहाँ पर, तेरह तिया उनतालीस और प्लस ग्यारह माइनस का छब्बीस गुणे छः बटे तेरह प्लस का उन्नीस, तेरह दूनी छब्बीस, ये दो हो गया, और दो छः का बारह, बारह ग्यारह में से माइनस बारह घटाएंगे तो माइनस का एक बचेगा, और माइनस का एक, माइनस का एक और माइनस एक घटाएंगे उन्नीस में से तो बचेगा प्लस का अट्ठारह, तो प्लस का अट्ठारह इसमें जोड़े देंगे तो कितना हो जाएगा, नौ सात नौ आठ सत्रह हासिल का एक तीन दो पाँच, यानी संतावन इस प्रश्न का उत्तर होगा। संतावन किस में है, तो ऑप्शन नंबर सी में है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। इसमें से क्या बताना है आपको, विषम बताना है। वृत्ताकार वृत्त होता है, आयताकार आयत होता है, विकर्ण वर्गाकार होता है, रेखीय रेखाकार। तो इसमें विषम क्या है, विकर्ण वर्गाकार नहीं है, यही ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए उस विकल्प का चयन कीजिए जो जो दिए गए युग्म के समान संबंध प्रदर्शित नहीं करते हैं। रुक रुक कर लगातार, यानी क्या है, रुक रुक कर लगातार, ये दूसरे के विपरीत हैं, यह एक दूसरे के क्या हैं, विपरीत हैं, एक दूसरे के विपरीत हैं। तो यहाँ पर देखिए, हंस रोना हंसना, शांत अशांत, एकत्र करना, खर्च करना, समझदार सभ्य, समझदार सभ्य, ये तीनों ऑप्शन विपरीत हो रहे हैं, लेकिन समझदार सभ्य यह विपरीत नहीं हो रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है। देखिए दोस्तों, ए प्लस बी का अर्थ क्या है? ए बी का पिता है, ए बी का पिता है, ए जो है बी का पिता है, तो पी क्यू का पिता हो जाएगा, पी जो है इसमें क्यू का पिता होगा। ठीक है, गुणा का मतलब क्या है इसमें? ए गुणा बी बराबर बी का अर्थ क्या है? ए बी का भाई है, यानी क्यू आर का भाई है, क्यू जो है आर का भाई है, तो इसका मतलब ये भी प्लस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आइए माइनस पर। माइनस का क्या मतलब है? ए माइनस बी का अर्थ होता है ए बी की माता है, यानी आर एस की माता है, आर जो है एस की माता है, यहाँ पर माता हो जाएगा। ठीक, तो क्यू एस से किस प्रकार संबंधित है? क्यू जो है एस से किस प्रकार संबंधित है? तो एस से कैसे संबंधित है दोस्तों, यही इसमें बताना है। तो क्यू क्या है? क्यू एस का क्या लगेगा? मामा लगेगा। तो मामा किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर बी में है, तो बी इस प्रश्न का उत्तर होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब आइए यहाँ पर कह रहा है थ्री बी ब्रोकर्स, बैंकर्स और बिजनेसमैन किसके लिए उत्तरदायी हैं? तो किसके लिए उत्तरदायी हैं? विश्वव्यापी मंदी यानी महामंदी के लिए उत्तरदायी होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। सेबी से तात्पर्य है, सेबी का फुल फॉर्म क्या है यह बताना है। सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Securities and exchange board of India, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। निम्नलिखित घटनाओं का उसके घटना क्रम अनुसार सही क्रम क्या है? चलिए इसको सही क्रम बताना है, कौन सा सही क्रम होगा। भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत कब हुआ था दोस्तों? भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत 1942 में हुआ था, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था। शिमला सम्मेलन कब हुआ था? तो यह हुआ था 1945 को। शिमला सम्मेलन 1945 को हुआ था। और पूना समझौता हुआ था 1932 में, 1932 में। और कैबिनेट मिशन कब आया था? तो 1946 में।
अब देखिए पहले कौन सा घटना घटा हुआ है। सबसे पहले कौन घटना घटा है? पूना समझौता। पूना समझौता सबसे पहले, यानी ऑप्शन नंबर तीन सबसे पहले आएगा। ये तो ऑप्शन नहीं होगा और ये भी ऑप्शन नहीं होगा। चलिए इसके बाद कौन सा घटना घटा है? इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन 1942। इसका मतलब तीन के बाद दो एक आएगा, तीन के बाद एक इसमें नहीं है, तीन के बाद एक इसमें, इसमें है एक, तो ऑप्शन नंबर सी में तीन के बाद एक है, तो सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है, राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? तो यह छः वर्षों के लिए होता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। 1917 में महात्मा गांधी द्वारा चंपारण से कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था? तो चंपारण से कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था यह बताना है 1917 में। तो 1917 में दोस्तों चंपारण से आंदोलन शुरू किया गया था, जिसका नाम था सत्याग्रह। सत्याग्रह आंदोलन चंपारण से 1917 में महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया था। लेकिन दोस्तों आप लोग कमेंट करिए, कमेंट करके बताइए कि सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ किया गया था? सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ किया गया था? आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताइए। चलिए अगला प्रश्न है, चीन सागर में आने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवात का नाम क्या है? तो क्या नाम है? इसका नाम होता है टाइफून, ऑप्शन नंबर डी। अपमार्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न करने का क्या कारण है? तो इसका कारण क्या है दोस्तों? सल्फोनिक अम्ल के कैल्शियम तथा मैग्नीशियम लवण जल में घुलनशील होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इसमें क्या बताना है, जो आकृति अलग है वही बताना है। तो इसमें अलग कौन सी आकृति है? देखिए इसमें कितने, ये जो तीन भाग में बराबर बराबर बांटा गया है, ये भी तीन भाग में बराबर बराबर बांटा गया है, ये भी बराबर बराबर बटा है तीन भाग में, लेकिन ये जो विकल्प है बी नंबर, यह तीन बराबर भाग में नहीं बट पाया है, तो इसका मतलब बी ही इसका सही उत्तर होगा, यही अलग है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं और अगला प्रश्न में भी आपको विपरीत ही बताना है कौन इसमें अलग है। देखिए इन सभी में पांच कोण हैं, सभी में प-, ये पंचभुज है लेकिन ये षष्ठभुज है, तो यही अलग है, ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पर आइए, इसमें ये दो तीर ऐसे हैं, इधर एक तरफ फिर इधर आ रहा है, मतलब इसका ऐसे हो जा रहा है।
तीर ऐसे हो रहा है, ठीक है, तो ये वाला ऐसे होगा, ये दोनों तीर का मुंह इधर आएगा, तो किस में है देख लीजिए, यहाँ से विकल्प को आप लोग देखिए, यहाँ पर किस में है, या ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, या तो सी हो या तो डी हो, लेकिन और भी कुछ इसमें होगा कॉमन। देखिए दो तरफ बिंदी है, बिंदी दो तरफ है और यहाँ पर तीर तीन तीन तरफ बनाया गया है, तो यह तो नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर क्या दिया गया है, देखिए इसमें क्या है, जो बाहर है उसे अंदर कर दिया गया है, तो जो बाहर है वह अंदर चल जाएगा, यानी वर्ग बाहर है तो वर्ग अंदर होगा, तो वर्ग किसमें अंदर किया गया है, इसमें तो नहीं किया गया है, इसमें अंदर है लेकिन अंदर खाली ही अंदर होगा। ठीक है दोस्तों, अंदर खाली होगा तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी, सी ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर अगला प्रश्न कह रहा है, देखिए जो बाहर है अंदर पूरा इसको रंग दिया गया है, जो बाहर है अंदर रंग दिया गया, बाहर क्या है स्क्वायर है, सॉरी बाहर एक वृत्त है, तो वृत्त अंदर जाके रंग आ जाएगा, तो कौन सा सही हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी सही है। ठीक है, अब आइए पचास नंबर क्वेश्चन, और यह अंतिम का अंतिम क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन इसमें है दोस्तों। देखिए यहाँ पर डब्लू है, डब्लू के बाद यहाँ पर यक्स आया है, ठीक, यहाँ डब्लू तो डब्लू यहाँ पर आया है, फिर डब्लू यहाँ पर आया है, इस बार डब्लू यहाँ पर आएगा, इस बार डब्लू यहाँ पर आएगा, तो ये तो होगा नहीं, यह तो नहीं होगा, और कौन सा ऑप्शन कट सकता है, पहला ऑप्शन नहीं होगा, पहला ऑप्शन नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी ही इसका सही उत्तर है। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग तीस प्रश्न किए हैं दोस्तों, आप लोग ज़रूर बताइए कि आपका तीस प्रश्न में से कितना प्रश्न सही किए हैं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।